दोस्तों, घर बनाने के टाइम में बहुत सारी गलतियाँ होती है, लेकिन एक जो कॉमन गलती होती है जिसे हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, वो होता है हमारे इलेक्ट्रीशियन और प्लम्बर जो अपना पाइपलाइन डालने के लिए हमारे जो आरसीसी स्ट्रक्चर होता है, जैसे कॉलम हुआ, बीम हुआ, जो भी उनके रास्ते में आता है वो वहाँ पे काट देते हैं। यहाँ तक कि वो कंक्रीट तो एक से डेढ़ इंच तक का काटते ही हैं, जितना उनका पाइप होता है एक इंच का पाइप डालने के लिए। साथ में कहीं कहीं ऐसा देखा जाता है कि बीम के बीम में या कॉलम में वो सरिया कहीं पे जहाँ अगर आ गया तो वहाँ पे वो सरिया भी काट देते हैं। तो दोस्तों, ये बिल्कुल गलत तरीका है। ऐसा आपको आरसीसी मेंबर जितना भी है, कॉलम, बीम, स्लैब, उसके साथ कभी छेड़छाड़ नहीं करना है, क्योंकि हम वहाँ जो है उसके मजबूती को ख़त्म कर देते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगा कि इस तरह का जो गलती होता है वो आपको उस गलती को सुधार करने के लिए किस तरीके से इलेक्ट्रिक का या प्लम्बिंग का पाइप डालना है। तो दोस्तों, वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। अब जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे जो बीम है, बीम को यहाँ पे करीब दो इंच अंदर तो काटा गया है गहराई में, और साथ में इसकी जो चौड़ाई है यहाँ आप देख सकते हैं कि दो से तीन इंच चौड़ा, और फिर यहाँ देख सकते हैं कि छः छः इंच चौड़ा वहाँ पर काट दिया गया है। कॉलम को वहाँ देख सकते हैं कि तीन इंच यहाँ पे गहराई तक दो से तीन पाइप को डालने के लिए काट दिया गया है। चौड़ाई भी काफ़ी काट दिया गया है। और यहाँ जितने भी वाल है, चार इंच का वाल, आप वो भी यहाँ पे देख रहे हैं कि वहाँ पे जो बोर्ड लगाने के लिए या पाइप कंसील्ड वहाँ पे डालने के लिए यहाँ पे चार इंच का दीवार में जब आप कटिंग कर देते हैं तो बीच बचता है दो या तीन इंच। तो दो या तीन इंच में कितनी मजबूती आपकी दीवार में रह जाती है ये आप ही आप भी समझ सकते हैं। और जहाँ पे बोर्ड लगाना होता है, मॉडलर बोर्ड जो हम लगाते हैं, तो वहाँ आप देख सकते हैं कि हमारा दीवार आर पार दिखाई देता है वहाँ, यानी कि वहाँ कोई सपोर्ट ही नहीं होता है हमारे दीवार का। तो दोस्तों, इस तरीके का गलती आपको नहीं करना है। वैसे जितना भी आरसीसी मेंबर है, कॉलम, बीम, स्लैब, उसको कभी भी छेड़खानी नहीं करनी चाहिए। जनरली लोग जानकारी के अभाव में लोग गलती कर देते हैं। अब जैसे यहाँ देख रहे हैं कि स्लैब बीम है उसको काट दिया गया है, जबकि होना ये चाहिए था कि स्लैब कास्टिंग के टाइम में ही वहाँ बीम में पाइप निकाल कर छोड़ देनी चाहिए थी। जब आप छत की ढलाई करवाते हैं तो वहाँ पे क्या करना चाहिए था कि वहाँ पे बेंड डाल के, पाइप डाल के, और जहाँ जहाँ जिस भी दीवार पे आपकी पाइपलाइन उतरनी है, यानी कि वहाँ पे बोर्ड आनी है या जो भी काम है, तो वहाँ पहले ही आपको पॉइंट बना के छोड़ देनी चाहिए थी। फिर वहाँ से आप सीधी पाइप दीवार पे उतार के वहाँ पे अपना कनेक्शन कर लेते हैं। यहाँ जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ तो और हद कर दिया गया है। यहाँ पे जो कॉलम और बीम है उसको कितना यहाँ बुरी तरीके से काटा गया है। जो हमारा ये स्लैब है, स्लैब में आप देख रहे हैं कि पाइपलाइन उतारने के लिए पूरी छत को यहाँ पे चार इंच और चार से पाँच इंच डाया का, यानी कि पूरा छत तोड़ दिया गया है। यहाँ तक कि सरिया भी काट दिया गया है। तो ये बिल्कुल गलत तरीका है दोस्तों। आरसीसी मेंबर को आप काट दे रहे हैं, वहाँ का सरिया भी काट दे रहे हैं। यहाँ कॉलम है, कॉलम में आप देख रहे हैं कि कॉलम का जो एक कॉर्नर है, कॉर्नर भी पूरा काट दिया गया है, सरिया काट दिया गया है। तो दोस्तों, आरसीसी मेंबर को आप कमज़ोर कर रहे हैं, यानी कि घर का आप मजाक बना रहे हैं। ये घर कभी भी अगर तेज़ भूकंप का झटका आता है तो वहाँ से टूटने का डर रहता है।
वहाँ से क्रैक आने का डर रहता है। तो ऐसी गलती आपको कभी नहीं करनी है। अब दोस्तों बहुत लोग करते क्या है कि अपने घरों में जो बाहर का दीवार होता है नौ इंच का तो बनाते ही हैं, लेकिन अंदर का दीवार पार्टीशन है चार इंच का बना लेते हैं। लेकिन क्या है कि जो अंदर का दीवार पार्टीशन वाला होता है उस पर भी हमारा पाइप उतरना होता है या बोर्ड लगना होता है बिजली का, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं। तो वहाँ जब आप बोर्ड लगाएंगे या पाइप डालते हैं तो वहाँ भी कटिंग होती है। तो वहाँ और फिर वहाँ देख रहे हैं कि इलेक्ट्रीशियन वहाँ से पाइप ले जाने के लिए दीवार तोड़ता है, तो कई जगह आप देख रहे हैं कि ये दी-, दीवार कैसे तोड़ दिया गया है, यानी पूरी ईंट ही वहाँ पे हटा दी गई है। यहाँ बोर्ड लगाने के लिए पूरा उतना दूर का एरिया ही आप देख सकते हैं कि गिरा दिया गया है। तो ये बिल्कुल गलत तरीका है दोस्तों। मैं बता दूं कि अगर आपको जहां भी आ-, जिस दीवार पे आपका बोर्ड आना है या जहां पे आपका पाइप उतरना है, आप कोशिश करें कि वो दीवार नौ इंच की बनाई जाए, बाकी दीवार आप चार इंच की कर सकते हैं। और जहाँ पे मेन दीवार तो आपको नौ इंच का करना है, और जहाँ आपको बोर्ड वोर्ड देना है, जहाँ पे कंसील्ड वायरिंग होनी है, वहाँ पे आपको नौ इंच की दीवार देनी है। दूसरी लोग गलती ये करते हैं कि छत ढाल ढलाई में लोग करते क्या है कि वो बहुत जगह देखा जाता है कि चार इंच का छत डलवा लेते हैं, लेकिन दोस्तों जब आप फ़ैन बॉक्स छत में डलवाते हैं तो उस फ़ैन बॉक्स ही आपका करीब तीन इंच का होता है। तो एक इंच के कवर नीचे और ऊपर आप बीस बीस एम एम का दे देंगे तो उसी में ख़त्म हो जाता है। फिर उसमें पाइप डालना है आपको, फ़ैन बॉक्स डालना है, तो वो क्या होता है कि वहाँ जो आपका छत होता है वो कमज़ोर हो जाता है, वो पूरा मतलब उसके जो कंक्रीट है ऊपर नीचे मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। वहाँ फ़ैन बॉक्स से हो सकता है कि नीचे या ऊपर की तरफ आपका जो कंक्रीट है वो पूरी तरीके से भरा नहीं, तो वो आपका छत बेकार हो जाएगा। तो इसलिए कभी भी कोशिश करें कि छत आपको पाँच इंच की रखनी है, ताकि उसमें आसानी से आप फ़ैन बॉक्स या लाइट की जो बॉक्स होती है या कंसील्ड वायरिंग की पाइप होती है, concealed pipe, वो आसानी से डल जाए। अब रही बात कि इसको ठीक कैसे किया जाए, मतलब कि इस गलती को कैसे सुधारा जाए और इसको सही से हमारा इलेक्ट्रिक का पाइप या प्लम्बिंग का पाइप डालने का तरीका क्या है। दोस्तों सबसे पहले इलेक्ट्रिक का पाइप डालने के लिए आप कोशिश ये करें कि जब भी आप आपका काम हो, यानी छत की ढलाई हो, उससे पहले आपको प्री प्लानिंग होना चाहिए उसका कि हमें किस दीवार पे कौन सा बोर्ड उतारना है, हमें वहाँ पे किस दीवार पे मतलब अपना टीवी का बोर्ड रखना है या एसी का बोर्ड रखना है। उस हिसाब से फिर आप क्या करें कि जब छत की आप ढलाई हो रही है उसी टाइम आप फ़ैन बॉक्स डलवा दें, उसी टाइम आप वहाँ से पाइप निकाल के छत में, और फिर बीम जो आपका स्लैब बीम होता है, रूफ बीम, उसमें से आप बेंड डाल के वहाँ पर छोड़ दें। फिर आपको करना क्या है कि सिर्फ वहाँ से आप उस पाइप को खोलेंगे और वहाँ से दीवार पे नीचे पाइप उतार के वहाँ पे अपना बोर्ड लगा देंगे। तो इससे क्या है कि आपको काटनी नहीं पड़ेगी, छत के थ्रू ही आप जिस जिस दीवार पे आपको बोर्ड लगानी है वहाँ वहाँ आप अपना concealed pipe डाल सकते हैं, वहाँ अपना बोर्ड लगा सकते हैं। सिर्फ आपको ईंट की दीवार जो होती है वही काटनी होती है और फिर वहाँ से आप आसानी से पाइप को नीचे करके वहाँ पे अपना concealed pipe डाल सकते हैं। कहीं भी आरसीसी स्ट्रक्चर को काटने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर एक रूम से दूसरे रूम आपको ले जाना है तो आपको वहाँ पे भी कोशिश करना है कि छत से ही मतलब दूसरे तरफ पाइप पहले से डाल दिया जाए उसी टाइम और बीम के तरफ वहाँ पे ओपन छोड़ दिया जाए, बेंड डालकर पाइप, और फिर वहाँ से डायरेक्ट उस दीवार पे उतार लिया जाए। ऐसा नहीं है कि आप इस दीवार से फिर नीचे नीचे अगर काट के ले जा रहे हैं तो फिर उसके रास्ते में अगर आपका कॉलम पड़ेगा तो वो भी आप काट देंगे, बीम पड़ेगा अगर ऊपर नीचे करने के लिए तो वो भी आप काट देंगे। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। आपको जब छत की ढलाई हो उसी टाइम प्लानिंग के हिसाब से आपको जिस जिस साइड भी आपको पाइप चाहिए वहाँ पे बीम में उतार लेनी है और फिर बाद में सिर्फ वहीं से आप पाइप को नीचे करके आप बोर्ड लगा सकते हैं। सेकंड ऑप्शन ये है कि अगर आप छत में कहीं भूल जाते हैं तो आप क्या करें कि एक दीवार से जब आप नीचे उतार लेते हैं पाइप को नीचे तक, तो फिर वहाँ से आप क्या करें कि जब आप फर्श बनाते हैं यानी कि तो उसमें टाइल या पत्थर लगाते हैं, तो अगर आप बेस जो हम छत डालते हैं उसके ऊपर अगर आप दो इंच का फिलिंग कर रहे हैं टाइल या पत्थर लगाने के लिए, तो उस दो इंच के फिलिंग में आप एक इंच का concealed pipe उसमें से घुमा के जिधर भी आपको जिस दीवार पे भी ले जाना है वहाँ से आप ले जा सकते हैं, यानी कि फ्लोर के रास्ते के थ्रू आप भी वहाँ से concealed piping कर सकते हैं। तो ये दो दूसरा ऑप्शन है, ये भी बहुत हद तक लोग कर कराते हैं, ये भी अच्छा होता है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो आप फ्लोर के रास्ते से भी जिस भी दीवार पे चाहें वहाँ पे आप ले जाके फिर वहाँ से ऊपर ईंट की दीवार के थ्रू उठा सकते हैं। अब बहुत जगह देखा जाता है कि प्लम्बर भी क्या करता है कि अपना bathroom में पाइप को क्रॉस करने के लिए pilar को काट देता है, छत को काट देता है। तो दोस्तों आपको कभी भी जो अब electric का और प्लम्बिंग का काम होता है इस चीज़ को खास ख्याल रखना है और साइट पे ध्यान देना है कि आपका जो दीवार यानी आरसीसी स्ट्रक्चर है, कॉलम, बीम, वो कभी नहीं काटा जाए, उसका सरिया कभी नहीं काटा जाए, छत कभी नहीं काटा जाए। अगर इस तरह की वो लोग गलती करते हैं तो आपका जो स्ट्रक्चर है उसके साथ छेड़छाड़ हो रहा है, यानी कि उसकी मजबूती कम हो रही है और आपका बिल्डिंग का लाइफ कम हो रहा है। तो इसलिए आप इस गलती को ज़रूर ध्यान दें।